स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं जो ये ECS T10 Austria का जो ये दूसरा मैच खेला जाएगा SNA vs VID के टीम के बीच में। इस मैच के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देखना ताकि आपको सब कुछ अच्छे समझ में आ जाए और आप लोग अपनी खुद से बेहतरीन टीम बना पाओ। तो सबसे पहले दोस्तों डेट एंड टाइम की बात करें तो ये मैच 26 अगस्त दोपहर ढाई बजे से Seaburn cricket ground lower Austria में खेला जाएगा। मैच फॉर्मेट की बात करें टी टेन का ये फॉर्मेट रहने वाला है। अगर दोस्तों अभी तक आप लोग मेरे टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि टॉस के बाद की सारी अपडेट आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलेगी और जो इस मैच की फाइनल टीम होगी वो भी टेलीग्राम पर ही देने वाला हूँ। तो इस वजह से आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना काफी इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं पिच रिपोर्ट से। तो दोस्तों इस पिच की बात करें तो इस पिच पर दोस्तों जो लास्ट सात टी टेन के मैचेस खेले गए हैं मैं उसका आप लोगों के लिए डेटा लेके आया हूं। तो यहां से आपको साफ-साफ समझ में आ जाएगा किस तरह का ये विकेट रहने वाला है। तो जो लास्ट सात मैचेस टी टेन के इस वेन्यू पे रहे हैं उसमें से दो बार पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती है, पांच बार यहाँ पे चेसिंग करने वाली टीम जीती है। यानी कि दोस्तों जो टीम यहाँ पे टॉस जीतेगी वो यहाँ पे पहले बॉलिंग करना चाहेगी। एवरेज स्कोर आप लोग यहाँ का अगर देखोगे तो एक सौ बीस से एक सौ चालीस रन के आसपास यहाँ पे मान के चल सकते हो, क्योंकि मोस्टली मैचेस में यहाँ पे इसी तरह का स्कोर बनता है। अब आप लोग यहाँ पे दोस्तों स्कोरिंग पैटर्न भी देख सकते हो। तो जो यहाँ पे लास्ट सात मैचेस खेले गए हैं उसमें से एक बार अस्सी से निन्यानवे के बीच में स्कोर रहा है और छह बार सौ के ऊपर बना है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे अच्छे खासे रन बनते हैं, अच्छी खासी यहाँ पे बैटिंग होती है, तो उसी के हिसाब से आप लोग अपनी टीम क्रिएट करना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग दोनों टीम्स की प्लेइंग इलेवन और दोनों टीम्स का क्या बैटिंग ऑर्डर रह सकता है उसके हिसाब से हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों पहले हम लोग SNA की टीम की इलेवन देखें तो यहाँ से आपको नवीन विजय शेखरा के साथ में ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं जय बरमा खेल जो कि अपनी टीम के विकेट कीपर बल्लेबाज है। फिर यहाँ पे फरहान मोहिद्दीन है, लकमल कस्तूरी है, जनान गे-, गेलजाई है, फिर यहाँ पे सत्यम सुभाष है, शिवम सुभाष है, दिवीत विजय शेखरा है, सुमेर शेरगिल है, फिर यहाँ पे बशीर इकबाल और शाकिब शाहिद है। तो कुछ इस तरह से आपको SNA की टीम की इलेवन देखने को मिल सकती है। अब हम लोग यहाँ पे VID की टीम की इलेवन देखें तो यहाँ से दोस्तों आपको खैबर मल्यार के साथ में ओपनिंग करते हुए दिख सकते हैं खोगियानी शेर। फिर यहाँ पे आर अब्दुल राहिम मिजाई है, इनका दोस्तों आप लोग यहाँ पे नाम देखना अब्दुल अब्दुरा हिमजाई, अब्दुल अहमजाई, इनका आप यहाँ पे थोड़ा सा देखना। फिर यहाँ पे दोस्तों ओबेदुल्ला ओमरी है, अब्दुल रहमान है, फिर यहाँ पे अबूशीन दोस्ता हिल है, फिर यहाँ पे अदान निशेर नशेरी है, अब्दुल मीरा मीरा लिखेल है, जाहिद जेद है जो कि अपनी टीम की विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, फिर यहाँ पे अदेजन सरदार है और यहाँ पे दिलागा जबरा खेल। तो कुछ इस तरह से आपको दोनों टीम्स की इलेवन देखने को मिल सकती है। बाकी दोस्तों जो भी दोनों टीम्स की फाइनल प्लेइंग इलेवन होगी वो आपको टॉस के बाद टेलीग्राम पर मिल जाएगी, तो उसके लिए आप लोग टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग पहले SNA की टीम के प्लेयर के स्टार्स और रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं।
तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग पहले SNA की टीम के हर एक प्लेयर का रिकॉर्ड देख के चल सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग बात करें नवीन विजय शेखरा की। ओपनिंग करने आते हैं, बत्तीस मैचेस अभी तक टी टेन में खेले हैं, दो सौ तिरानवे रन है, सत्रह का एवरेज है, प्लस बत्तीस मैच में इकतीस ओवर की बॉलिंग है, चौदह विकेट। तो बॉलिंग इन्होंने थोड़ी सी कम कराई है, यानी कि कभी एक ओवर कभी दो ओवर इस तरह से रहता है और कभी नहीं भी कराते, तो इस तरह से बात चलता है। बाकी ओपनिंग करेंगे और बॉलिंग भी करा सकते हैं, तो आपके एक सेफ ऑप्शन रहने वाले हैं। फिर यहाँ पे देखोगे जमील बैरमा खेला है जो कि विकेट कीपर बल्लेबाज है, उन्नीस मैच में एक सौ छियालीस रन है, पंद्रह का एवरेज है, चार ओवर की बॉलिंग है, दो विकेट। अगर ओपनिंग करने आते हैं और अपनी टीम से विकेट कीपिंग करते हैं तो आप लोग ट्राई कर सकते हो, क्योंकि फिर आपको विकेट के पीछे से भी पॉइंट दे के जा सकते हैं और ओपनिंग करने आएंगे तो पूरा मौका भी रहेगा। फिर यहाँ पे फरहान मोहिद्दीन है, चौदह मैच में उनहत्तर रन है, दस का एवरेज है, सात ओवर छह विकेट, उतना अच्छा रिकॉर्ड नहीं है और बॉलिंग भी आप देखोगे काफी कम कराई है। लकमल कस्तूरी, इस प्लेयर का दोस्तों अगर आप डी इलेवन पे सिलेक्शन देखोगे जाके तो काफी कम लोगों ने इनको पिक किया है, पर रिकॉर्ड इनका काफी अच्छा है। सत्ताईस मैच में दो सौ अड़तालीस रन है, चौदह का एवरेज है, अड़तीस ओवर की बॉलिंग है, इक्कीस विकेट है, यानी कि अच्छी खासी ये बॉलिंग भी कराते हैं और बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेते हैं। फिर यहाँ पे जनान घेलजाई है, चौदह मैच खेले, एक सौ छत्तीस रन से उन्नीस का एवरेज, तीन ओवर चार विकेट, कोई खास नहीं है। सत्यम सुभाष दस मैच में सैंतीस रन से अट्ठारह का एवरेज, पंद्रह ओवर आठ विकेट, तो सत्यम सुभाष यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पे लकमल कस्तूरी ये इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, जिस वजह से मैंने यहाँ पे टिक भी लगा दिया ताकि आपको थोड़ी सी समझने में आसानी हो। अब यहाँ पे दोस्तों आगे देखोगे शिवम सुभाष, इनका भी कोई खास रिकॉर्ड है नहीं, पांच मैचेस इन्होंने खेले टी टेन के, सैंतीस रन से नौ का एवरेज, दो ओवर एक विकेट। फिर यहाँ पे दिवित विजय शेखरा बारह मैच में सोलह ओवर की बॉलिंग है, छह विकेट, तो बॉलिंग थोड़ी सी इन्होंने कम कराई है, बाकी ठीक ठाक करा सकते हैं, अगर इनकी टीम चाहे तो पूरे दो ओवर भी इनको दे सकती है। सुमर सुमेर शेरगिल, इनका भी दोस्तों सिलेक्शन डी इलेवन पे आपको काफी ज्यादा देखने को मिलेगा, पर रिकॉर्ड आप देखोगे कुछ खास नहीं है। चौंतीस मैच में पैंतालीस रन हैं, नौ का एवरेज, अट्ठारह ओवर आठ विकेट, कोई खास रिकॉर्ड रखते नहीं है। बसित इकबाल पंद्रह मैच में सात ओवर एक विकेट, साकिब शाहिद सात मैच खेले, तीन ओवर की बॉलिंग है, एक विकेट है। तो आप लोग यहाँ पे सबके स्टार्ट्स देख के चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों जो उनके बेंच पर प्लेयर बैठे हुए हैं उनके भी आप लोग यहाँ पे स्टार्ट्स देख सकते हो। जिस प्लेयर का यहाँ पे स्टार्ट्स अवेलेबल है उसका आपको देखने को मिलेगा, बाकी काफी प्लेयर ऐसे भी है जिनके यहाँ पे स्टार्ट्स अवेलेबल नहीं है, जिन्होंने अभी तक नहीं खेला है, जिस वजह से आपको स्टार्ट्स यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहे हैं। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग SNA की टीम के स्टार्टिंग और डेथ ओवर्स के बॉलर्स के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ से दोस्तों आपको स्टार्टिंग में दिवित विजय शेखरा, नवीन विजय शेखरा, ये आपको स्टार्टिंग में बॉलिंग करते हुए देखेंगे। डेथ ओवर में यहाँ से आपको सत्यम सुभाष, दिवित विजय शेखरा और शिवम सुभाष। अब यहाँ पे सत्यम सुभाष और दिवित विजय शेखरा, इनके चांस ज्यादा रहेंगे। अगर टीम चाहेगी तो शिवम सुभाष को भी डेथ में लेके आ सकती है। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग VID की टीम के प्लेयर के स्टार्ट्स और रिसेंट फॉर्म देख लेते हैं।
तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हम लोग बात करें खैबर मल्यार की, इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, 21 मैचेस खेले हैं, 235 रन से 15 का एवरेज है, 31 ओवर की बॉलिंग है, 13 विकेट। अपनी टीम में लेके जरूर जाना है, बैटिंग बॉलिंग आपको दोनों तरफ से पॉइंट्स देने वाले हैं। फिर यहाँ पे खोगियानी शेर, इनका भी दोस्तों बैटिंग से काफी गजब का रिकॉर्ड है, 11 मैचेस में 302 रन से 38 का एवरेज है, 7 ओवर 5 विकेट। तो बॉलिंग थोड़ी सी कम कराई है पर बैटिंग से काफी अच्छा है, 38 के एवरेज से रन बनाए हैं और काफी तेजी से बनाए हैं। फिर यहाँ पे रोहल्ला अब्दुल अब्दुल हेमजाई है, 22 मैचेस खेले हैं, 301 रन से 25 का एवरेज है, 21 ओवर 7 विकेट। तो ये भी सेफ ऑप्शन है। और यहाँ पे दोस्तों आपको जो ये टिक लगे दिख रहा है, मैंने उन्हीं प्लेयर के आगे लगाए जो अच्छा स्टार्ट्स रखते हैं ताकि आपको समझने में थोड़ी सी और आसानी हो। फिर यहाँ पे देखोगे ओबिदिल्ला ओमरी है, 23 मैच में 236 रन है, 15 का एवरेज है, 7 ओवर की बॉलिंग है, 2 विकेट। तो इनका भी उतना अच्छा रिकॉर्ड है नहीं और बॉलिंग भी देखोगे काफी कम कराई है। अब्दुल रहमान है, 19 मैच में अट्ठावन रन है, 13 ओवर की बॉलिंग है, 5 विकेट। तो थोड़ा सा एवरेज सा रिकॉर्ड है। अबू शीन दोस्ताहिल, इनका दोस्तों अच्छा है, 6 मैच में 86 रन है, 29 का एवरेज है, प्लस 6 मैच में 11 ओवर की बॉलिंग है, 4 विकेट। यानी कि ये लगभग 2 ओवर हर मैच में कराते हैं और बैटिंग से भी अच्छा खासा आपको करके दे सकते हैं। अब यहाँ पे आगे आगे देखोगे अदा नशीर नशेरी है, राइटी बैटिंग करते हैं, राइट और फास्ट बॉलिंग डालते हैं। ये भी अपने टीम के इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। 16 मैच में सैंतालीस रन है, 8 का एवरेज है, प्लस 16 मैच में 25 ओवर की बॉलिंग है, 10 विकेट। तो इनका बॉलिंग से अच्छा रिकॉर्ड है। फिर यहाँ पे अब्दुल मीरा खेल है, 18 मैच खेले, 23 रन से 8 का एवरेज है, 23 ओवर की बॉलिंग है, 5 विकेट है। जेड जेड यहाँ पे जेद जायद है, इनके विकेट कीपर बल्लेबाज है, 21 मैच में बासठ रन है, 9 का एवरेज है। फिर यहाँ पे देखोगे अदेल जान सरदार है, 8 मैचेस 11 रन 6 विकेट। फिर यहाँ पे दिलागा जबरा खेल, 4 मैच 5 ओवर 2 विकेट। तो इस तरह से आप लोग यहाँ पे सबके रिकॉर्ड देख सकते हो। अब यहाँ पे जो इनके बेंच पर प्लेयर बैठे हुए हैं उनके भी आप लोग यहाँ पे स्टार्ट्स देके चल सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग VID के टीम के स्टार्टिंग और डेथ ओवर्स के बॉलर्स के बारे में जानते हैं। तो यहाँ से दोस्तों आपको स्टार्टिंग में अब्दुल मीरा खेल, मीरा ली खेल और यहाँ पे खैबर मल्यार, इनके साथ में अबू बशीर भी आपको स्टार्टिंग में देख सकते हैं। हालांकि ज़्यादा चांस यहाँ पे अब्दुल मीरा खेल, खैबर मल्यार इनके ज़्यादा रहेंगे, पर अब्बू अबू शीन दोस्ताहिल ये भी स्टार्टिंग में करा लेते हैं। फिर यहाँ पे डेथ ओवर में देखोगे अदिल जान सरदार, अदना अदना नशीर नशेरी और अबूशीन दोस्ताहिल, तो ये लोग आपको डेथ में देखने वाले हैं। आप लोग यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। अब यहाँ पे दोस्तों हम लोग दोनों टीम्स की रिसेंट परफॉर्मेंस भी देख लेते हैं, यानी कि जो दोनों टीम्स ने इस सीरीज से पहले जो टी टेन के मैचेस खेले हैं उसमें जो लास्ट पांच मैचेस खेले उसमें आप इनकी रिसेंट परफॉर्मेंस भी यहाँ पे देख सकते हो। तो पहले SNA की टीम का देखोगे तो इन्होंने जो अपने लास्ट पांच मैचेस खेले उसमें से एक मैच इनका नो रिजल्ट रहा है और उससे पहले लगातार चार मैच हारे हैं। वही VID की टीम है जिन्होंने एक एक मैच इनका नो रिजल्ट रहा है, उससे पहले यहाँ पे हारा है, फिर नो रिजल्ट हारा और नो रिजल्ट। तो लगभग दोनों टीम्स की अगर आप परफॉर्मेंस देखोगे तो लगभग एक जैसी रही है।
अब यहाँ पर दोस्तों हम लोगों ने इस मैच के बारे में सब कुछ जान लिया, हर एक प्लेयर के बारे में जान लिया। अब हम लोग अपनी टीम देख लेते हैं जो फिलहाल मैंने इस मैच की आप लोगों के लिए बनाई हुई है। पर फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम से आपको जरूर जुड़ना है, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको टेलीग्राम पर ही मिलेगी, तो जुड़ जाना। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए अब हम लोग अपनी टीम देख लें। तो यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग में आप देखोगे मैंने यहाँ पे के मल्यार को पिक किया जो कि ओपनिंग करेंगे प्लस बॉलिंग भी ठीक ठाक करा लेते हैं, तो मैंने यहाँ पे इनको किया है। इनके अलावा अगर आप देखोगे एफ मोहिदीन, इनका दोस्तों सिलेक्शन आपको काफी ज्यादा देखने को मिलेगा, पर अगर आप रिकॉर्ड देखोगे उतना अच्छा नहीं है। दस के एवरेज से रन बनाए हैं, वन डाउन के आसपास बैटिंग करते हैं और यहाँ पे बॉलिंग भी अगर आप देखोगे तो उतनी ज्यादा नहीं कराई। वैसे ये बॉलिंग भी पार्ट टाइम करा लेते तो आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो, मैंने फिलहाल नहीं लिया है क्योंकि मुझे उतना अच्छा रिकॉर्ड लगा नहीं। जे बहरमा खेल है, अगर ये दोस्तों विकेट कीपिंग अपनी टीम से करें और ओपनिंग करें तो आप लोग ट्राई करना चाहो इनको कर सकते हो। फिर यहाँ पे जायद मियाँ खेल है, इनको भी आप लोग यहाँ पे जीएल में ही ट्राई करना है, स्मॉल लीग में ये भी रिस्क है, बाकी नीचे कोई भी खास ऑप्शन नहीं है। तो यहाँ पे मुझे के मल्यार बेस्ट लगे, मैंने इनको लिया है। बैटिंग में आप देखोगे मैंने यहाँ पे यहाँ पे आर अब्दुल हेमजाई को लिया है और यहाँ पे एन विजय शेखरा को लिया है। सॉरी दोस्तों, तो यहाँ पे मैंने आर अब्दुल हेमजाई को लिया और यहाँ पे एन विजय शेखरा को पिक किया। इनके अलावा आप नीचे यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे मैंने एल कस्तूरी को लिया है, जिनका दोस्तों सिलेक्शन काफी कम है पर रिकॉर्ड काफी अच्छा है। लगभग आपको दो ओवर भी देंगे प्लस बैटिंग करने भी लगभग टू से थ्री राउंड पे आपको दिख जाएंगे, तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे इनको लेके चलना है। सिलेक्शन जरूर कम है पर ये काफी कम आ सकते हैं। फिर यहाँ पे देखोगे जे गहलजाई, इनको भी काफी ज्यादा लोग ले रहे हैं पर इनका भी रिकॉर्ड मुझे उतना अच्छा लगा नहीं, मैं लेके नहीं जाऊंगा। बाकी नीचे और कोई भी उतना खास ऑप्शन नहीं है, तो यहाँ पे मैंने फिलहाल के लिए इन तीनों को पिक किया है। ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे यहाँ पे मैंने ए दोस्ता हिल को लिया है, के शेर है, डी विजय शेखरा और ए नशेरी है, तो इन चार ऑलराउंडर्स को मैंने यहाँ से पिक किया है। ए नशेरी का दोस्तों जो रिकॉर्ड है वो बॉलिंग से अच्छा है, तो मैंने इस वजह से इनको भी लिया है। हालांकि अच्छा क्या एवरेज रिकॉर्ड है, पर फिलहाल और कोई मुझे उतना अच्छा ऑप्शन भी नहीं लगा तो मैंने इनको लिया है। अब इनके अलावा एस शेरकिल काफी ज्यादा जनता ने लिया हुआ है, रिकॉर्ड मैंने अभी आपको दिखाया, कोई खास रखते नहीं है और बॉलिंग भी उतनी ज्यादा कराई नहीं है, तो मैं फिलहाल इनको भी नहीं ले रहा हूँ। हबीबुल्लाह का भी उतना अच्छा रिकॉर्ड है नहीं। बाकी नीचे यहाँ पे जो भी आपको दिख रहे हैं उतने कोई खास ऑप्शन नहीं और मेरे हिसाब से अभी नहीं खेलने वाले, तो मैंने यहाँ पे इन चारों को पिक किया है। बॉलिंग में देखोगे यहाँ पे दोस्तों मैंने ए सरदार को लिया है, एस सुभाष को लिया और डी जबरा खेल को लिया है, तो इन तीन यहाँ पे मैंने बॉलर्स को पिक किया है। अब इनके अलावा बी इकबाल ठीक ठाक ऑप्शन आपके बन सकते हैं, वैसे अगर आप रिकॉर्ड देखोगे उतना अच्छा है नहीं और बॉलिंग भी उतनी ज्यादा नहीं कराई है, तो इस वजह से मैंने फिलहाल नहीं लिया है। एक कादिर भी आप पे उतने इंपॉर्टेंट है नहीं, जदरान खेल जाते हैं तो थोड़े से एवरेज ऑप्शन है, उन्नीस मैच में उन्नीस ओवर की इन्होंने बॉलिंग कराई है और दस विकेट निकाले, तो खेलते हैं ट्राई कर सकते हो। बाकी नीचे यहाँ पे उतना कोई खास ऑप्शन लग नहीं रहा है। तो फिलहाल दोस्तों जो मेरी यहाँ पे टीम बन रही है वो यहाँ पे कुछ इस प्रकार है। अब यहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी के शेर को दिया, वाइस कैप्टन मैंने ए दोस्ता हिल को किया है। आपके पास जो अदर ऑप्शन यहाँ पे सीवीसी के रहेंगे वो यहाँ पे दोस्तों एल कस्तूरी रहेंगे, जिनका सिलेक्शन ओनली चार परसेंट है, पर ये आपके जीएल के और स्मॉल लीग के दोनों के सीवीसी के अच्छे ऑप्शन भी बन सकते हैं। इनके अलावा यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे अगर आप इनके अलावा देखोगे तो आर अब्दुल रहीम, ये भी ठीक ठाक ऑप्शन है, आप लोग इनको भी कर सकते हो। तो फिलहाल दोस्तों मेरी ये टीम है। अब अगर इस टीम में कुछ भी चेंज होगा तो आफ्टर टॉस आपको टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। लिंक आपको इसी वीडियो को डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे telegram channel का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ। पूरा वीडियो वॉच करने के लिए thank you so much दोस्तों।